हलो फ्रेंस वल्कम बैक तो आज के हम इस वीडियों करने वाले हैं क्लास एट गुजराती का असाइमेंट जो आपका आ गया है और इतका टाइम है थ्री क्लॉक मतलब तीन घंटे आपको टाइम मिलेगा और अस्ती माक का पेपर है ठीक है नीचे ना प्रस्टो ना उत्तर एक एक वाक्या मा लखो Q&A नीचे ना दरेक प्रस्टों ना उत्तर माटे आपेला विकल्पों माथे साचो विकल्प सोधीने लखो नीचे ना प्रस्टों ना उत्तर एक एक वाक्यामा लखो क नीचे ना प्रस्टों ना उत्तर बे तरण वाक्यामा लखो D. नीचे नी कावे पंक्ती पूरण करो E. नीचे ना कावे पंक्तियों समझावो E. नीचे ना A. विभागने क्रिती साथे B. विभागने योग्ये क्रिता ने प्रकार नो जोड़ो ठीक है? यानि की इंसोर्ट इसमें मैचिंग करना है Question number 3 माग्या मुझे अब उद्दर लखो फर्स्ट आपको क्या करना है? कव में आपको जोरणी सुधारनी है इसकवाद आपको समानार्थी सब्द आएंगे इसकवाद विरुदार्थी सब्द आएंगे इसका सब्द समूख में से आपको एक सब्द लिखना है इसका दुरुडी प्रयोग आएगा और उसका आपको वाक्य प्रयोग करना होगा नक्स आपका इसागा विसेशन और विसेशन यानि ग्रामार आजाएगा विराम चिन्न लगाना होगा क्रिया विसेशन लिखना होगा क्रिया पद लिखना होगा और नाश्ट में आपको आए का इसके बाद आपको कोई भी निबंद लिखना होगा उसमें जो भी आपको दिया गया होगा उसमें से कोई एक निबंद लिखना है और इसके बाद नीचे आप मेला पंक्तियों और फिर कहे वातों कहे वातों विचार विस्तार करो यानि कि पंक्तियों जो आपको पंक्ति समझाना तो स्टार्ट करते हैं गुजराति का साइमेन दोसल में पड़ा था कि क्ेशन-नमबर वन में आएगा सद्कुंसी तुसे तरह से यहां पर आपका एमसी क्यू आगया है नीचे ना दरिक प्रष्ण न हुत्तर माटे आपे ला विकल्प सोधी ने लखो तो क्वेश्ण नम्बर 11 पत्र कोणे लखे होतो दोई यहां पे पत्र कोणे लखे वे सकाए्थ है सकने नमबर election पत्रें वांची सक्क्यों नहीं कारण के सक्षित्यनि नम्बरigten थिती कुरू छेतर मुझाई गये लो अर्जुन जेवी हती। कोशन नंबह थी का एंसवर है लेखक ने। कोशन नंबह फूर बंधे मित्रोंने सेनों अफसोशतों। एंसर है आप लोग का वेद साहे, पत्र वेद साहे पासेज रही गयो एनो, ठीक है, क्वेशन नमबर 4 का 2, चैप्टर नमबर 13 में से आपका क्वेशन है, परस्ट नमबर जुले लालना गीत कौन गाई छे, तो एंसर है आप लोग का जुले लालना गीत सिंधियो गाई छे, ओप्सन ब, सकेन नमबर, प्रवास समीती ना त्रण सभ्योंनू कईउ जोड कू साचू छे, एंसर आपका रिवती, वरूण, अने सिंधू, चीके, तो ये आपका C नमबर आएगा, रिवती, वरूण, और सिंधू, थर्ड नमबर, सागर पिनारा अंजली नव धोड़ जो कौने कहवा मावव्यों छे, तो एंसर आपका माधवपूर ने, माधवपूर ओप्सन ब, चैप्टर नमबर 14 में से क्वेश्चन है, क्वेश्चन नमबर 1, मेहुन नी नोट साहे वर्ग ना बधा बाड़कोंने बतावे छे, कारण के एंसर आपका रिवती ना अच्छर 16 में से मात्री देव पाठ मा वधारे तो तेहां पे आपका ओप्सन है, और इसमें आप लोग का एंसर आएगा माता न पोता ना बाड़क प्रतेनों खुब प्रेम ने, प्रेम नी वात छे, ठीक है, इसमें आपका ओप्सन सी आएगा, सेकेंड नमबर, अपंग, अपंग तनना पण, मनना नहीं, एटले, इसका मतलब है, मननी मकम ता बहु मोटी होई, यहाँ पे आपका ब, यानी बी ओप्सन आएगा, थर्ड नमबर, मानव बाड़नी गंध कोने आवे, तेहाँ पे अंसर आएगा, सीहण ने, ओप्सन ए, 17 चैप्टर, कुशन नमबर वन, समग बी, कुशन नमबर टू, प्राचीन समय मां पश्चिम भारत नू, प्रवेश द्वार कयू गड़ातू, ओप्सन आएगा, आपका कच्छ बी, थर्ड नमबर, सुरस बारी सू छे, तो सुरस बारी पूल छे, फोर नमबर, कच्छ नू धोड़ा वीरा गाम, साना माटे प्र सब्सक्राइब, इसका आपका question answer आएगा, जो हम लोग next part में करेंगे, तो मीटने अगले वीडियो में जैहिन जैभायक, अगर आप लोग को और भी कोई assignment का अगर आप लोग को वीडियो चाहिए, या फिर उसका solution चाहिए, तो आप हमें comment करना, हम आपको provide कर देंगे, ठीक प्रश्ति हमें जाइंग जाता